बच गई बाबा राजम की कप्तानी जी हाँ सही सुना आपने एक बार फिर से बाबा राजम की कप्तानी बच गई है और इस बार सिर्फ कप्तानी ही नहीं बची है बलकि उनको और ताकत के साथ नमाजा गया है यानि इसका मतलब साफ है कि कोचिंग स्टाफ के साथ यानि Gary Kirsten और Jason Gillispy बाबा राजम के साथ मिलकर अब पाकिस्तान क्रिकेट के लिए एक नई ब्लूप्रिंट तयार कर रहे हैं वैसे सस्ट तो ये भी है कि पाकिस्तान क्रिकेट को एक नए ब्लूप्रिंट की जरूरत भी है जैसा उनका हालियार प्रदर्शन रहा है। खबर आई है कि नए चैन समिती तयार की जाएगी जिसमें सिमित ओवरों के कप्तान बाबा राजम और टेस्ट टीम के कप्तान शान मसूद को भी जगयाएं दी जा सकती है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड नई चयन समिती में कुछ पुरू क्रिकेटर, कोच और दोनों कप्तानों को जगए दे सकता है अब इससे साफ है कि दोनों कप्तान और दोनों कोचेश के साथ मुहमद यूसुफ और असद शफीक ही अब यहां से खिलाडियों के चयन प्रक्रिया को लीड करने वाले हैं आया को थोड़ा पीछे ले चलते हैं और बताते हैं कि कहां से पाकिस्तान क्रिकेट की सारी नीव हिली है और उसके बाद से कोई टिखी नहीं पाया है लेकिन फिर ने कप्तान बने शाहिन शाफरीदी ने भी टी-20 वर्लकप से थोड़े टाइम पहले ही कप्तानी के पत से इस्तिफा दे दिया और पीसीबी के सामने एक और बड़ी मुसीबत खड़ी कर दी हलागिन सब के बीच बाबा राजम और शाहिन अफरीदी के बीच मन मुटाव के खवरें लगातार सामने निकल कर आ रही थी और ये भी कहा जा रहा था कि पाकिस्तान के टीम गुटों में बट गई है अब इसके बाद फिर कप्तानी के जिम्मेदारी बाबा राजम को सौप दी गई और फिर टीट्वेंटी वल्लकप दोहजार चौबिस में भी पाकिस्तान का वही बुरा हाल या यू कहें कि ऐसा प्रदर्शन जो पीसीबी की नीदे उड़ा दे टीट्वेंटी वल्लकप दोहजार चौबिस के बाद गैरी कॉस्टन ने शाहीन शाफरीदी के कोशेस के साथ गलत बरताव करने की बेबात करी और वहां से भी पाकिस्तान क्रिकेट में जो फूट पड़ी है उसकी बाते निकल कर और जाहिर तोर पर सामने आ गई कप्तानी नहीं बलकि कोचिंग स्टाफ से लेकर सेलेक्शन कमिटी तक में भी पाकिस्तान क्रिकेट में लगातार बदलाव देखने को मिले कभी मुहमद हफीज तो कभी वहाब रियाज लेकिन कोई अपनी जगए नहीं बचा पा रहा है वहाब रियाज और अब्दुलर्जाक को हाली में सेलेक्शन कमिटी से बाहर का रास्ता दिखाया गया आजया सामने आपको बताया कारण बतायागा T20 वर्ल्ड कप में एक हराब प्रजर्शन लेकिन एक है जो पाकिस्तान क्रिकेट को अपने हिसाब से चला रहे है और उनकी जगए लगातार बनी हुई है वो है PCP चेर्मेन महसिन रजा नकवी पाकिस्तान क्रिकेट नकवी साहब के इर्दिगिर्धी फिलाल चल रही है लेकिन अभी तक नकवी साहब पाकिस्तान क्रिकेट में इस थिर्ता लाने में असफल रहे हैं और लगातात बदलाव करते आए हैं मौसी नकवी ने इसी साल के शिरुवात में जका अश्रफ की जगए ली थी, हलागि PCB चेर्मेन की भी गदी पिछले एक साल से काफी बदलती नजर आई है। लेकिन अब नए ब्लूप्रिंट के साथ वाइड बॉल क्रिकेट में कप्तान बाबाराजम कोच गैरी करस्टन और टेस्ट में कप्तान शान मसूद और कोच जैसन गिलिस्पी के साथ पाकिस्तान क्रिकेट को नई दिशा देने की कोशिश करेंगे। हाला कि अब नए ब्लूप्रिंट के साथ वाइड बॉल क्रिकेट में कप्तान बाबाराजम कोच गैरी करस्टन के साथ और टेस्ट में कप्तान शान मसूद कोच जैसन गिलिस्पी के साथ पाकिस्तान क्रिकेट को नई दिशा देने की कोशिश करेंगे। हाला कि बाबा की कप्तानी बचने से और उनको और अथॉरिटीज देने से कई सारे पूरो पाकिस्तानी खिलाडी नाखुश भी जरूर होंगे और ये बात हम हवा में नहीं कह रहे हैं। हाली में शाहीद अफ्रीदी ने बाबा राजम की कप्तानी पर अपने एक हालिया दिये गए बयान में कई सारे सवाल खड़े किये थे और उन्होंने कहा था कि उनको बहुत मौके मिल चुके हैं। साथी उन्होंने खिलाडियों के चुनाओ पर भी सवाल उठाए थे। हाला कि दोनों कोचेस का मानना है कि पाकिस्तान क्रिकेट में अगर आपको अपनी जगें बनानी है। दोनों कोचेस मतलब जैसन गिलिस्पी और गैरी कॉस्टन तो आपको अपनी फिटनेस पर सुधार करना पड़ेगा। इन सारी चीजों से पाकिस्तान क्रिकेट फिलहाल खीरी हुई है अब इस पर आपको क्या मानना है इसके बारे में अपनी राय हमें आपको कॉमेंट सक्षिन ने बता सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा शेयर करिएगा स्पोर्स से जुड़ी तमाम अपडेट्स और खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल स्पोर्स लाइव अबिपी लाइप को पर एक्स्क्लूजिव और इंसाइफुल वीडियो सब्सक्राइब तो आर न्यू चैनल अबिपी लाइव प्रेमियल